नमस्कार दोस्तों, Annapurna rasoi and home remedies में आपका स्वागत है। आज मेरी रसोई में बनने जा रहा है बैंगन का भरता। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बैंगन का भरता। बैंगन का भरता बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम का बैंगन ले लिया है और दो टमाटर, medium size के टमाटर हैं, दो medium size के प्याज हैं, दो हरी मिर्च है और थोड़ा सा हरा धनिया। अब हम बैंगन को थोड़ा ऑयलिंग कर लेंगे। गैस पे मैंने जाली रख दी है जिससे कि थोड़ी गर्म हो जाए जाली। बैंगन भूनने की ग्रिल है। अब हमको बैंगन भून लेना है। ऑयल लगाने से बैंगन की स्किन बहुत अच्छे से निकल जाती है और बैंगन अच्छे से भूनता है। जब हम बैंगन चूज़ करेंगे तो हमको देखना है कि बैंगन नरम हो और बिल्कुल मतलब सॉफ्ट हो और ताज़ा हो और उसमें कोई छेद वगैरह ना हो, जिससे कि अंदर से कोई ख़राब ना हो बैंगन। हमको बिल्कुल Fresh Baigun और ताज़ा बैंगन लेना है भरता बनाने के लिए। देखिए बैंगन भुन गया है, आप देख सकते हैं उसकी स्किन निकलने लगी है, बैंगन नरम हो गया है। तो अब हम इसको उतार लेते हैं गैस से। अब हम हाथ में पानी लगा लेंगे। हमको बैंगन को पानी में नहीं डालना है, नहीं तो इसका स्वाद ख़राब हो जाता है, बहुत अच्छा टेस्ट नहीं आता है। तो हाथ में हम पानी लगाते जाएंगे और बैंगन की स्किन को हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से बैंगन भुन गया है। देखिए पीछे वाला हिस्सा हम चाकू से काट कर निकाल देंगे। बैंगन अच्छी तरह से पक गया है, बिल्कुल सॉफ्ट। तो इसको इस तरीके से हम काट लेंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा मैश किया हुआ भरता पसंद है तो आप इसको मैश कर सकते हैं।
अब हमने कढ़ाई गरम कर ली है, इसमें एक चम्मच तेल डाल दिया है। तेल गरम हो जाए तो इसमें हम जीरा और राई का तड़का दे देंगे। अगर आप Hing पसंद करते हैं तो आप Hing डाल सकते हैं, इसमें अच्छा टेस्ट आता है Hing डालने से। इसमें कुछ दो हरी मिर्च जो कटी हुई है और कुछ लहसुन और अदरक मैंने कूट कर डाली है। प्याज भी जो लिए थे उसको काट लिए हैं बारीक। और एक कसूरी मेथी डाल दी है। प्याज को हमको हल्का भून लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़े गुलाबी होते तक भून लेंगे। और अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। हल्दी पाउडर आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर वन फोर्थ चम्मच और धनिया पाउडर। नमक स्वादानुसार डालिए, एक चम्मच नमक मैंने डाला है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हमने टमाटर को बारीक काट कर लिया हुआ है तो वो भी हम इसमें डाल देंगे। बारीक कटे टमाटर हमको डाल देना है। प्याज भुन चुके हैं, मसाले मिक्स हो गए तो बारीक कटे टमाटर डाल देते हैं। अब हम मिक्स कर लेंगे। टमाटर हमको बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, क्योंकि जब हम बैंगन मैश करके जो रखें भुना बैंगन वो डालेंगे, उसके साथ बहुत अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे तो इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। बैंगन और टमाटर जब साथ में भूनते हैं तब उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है।
पाँच से सात मिनट बैंगन और टमाटर को साथ में पकाने के बाद इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालने के बाद इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसके बाद हम इसको धीमी आंच पे पाँच मिनट तक के चम्मच चलाते हुए पकाएंगे, जिससे कि धनिया का फ्लेवर अच्छी तरह से भरते में चला जाए। धीरे धीरे चम्मच चलाते हुए हम बैंगन को मैश कर लेंगे, जिससे कि सारी चीज़ों का फ्लेवर बैंगन में मिक्स हो जाए अच्छी तरह से। अब हमारा भरता बनकर तैयार हो गया है और मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। इसको धीरे से चम्मच चलाते हुए अब हम सर्व करने के लिए इसको बाउल में निकाल लेंगे। बिल्कुल सिंपल रेसिपी है ये, हम कितनी आसानी से हमने इतना अच्छा भरता बनाकर तैयार किया है। अब इसको हम धनिया से गार्निश कर देंगे। आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइए और आप एक बार इसको बनाकर ज़रूर देखिए और एंजॉय कीजिए। Thank you.